ये कहानी दिल्ली शहर में रहने वाली मनोर्मा नाम की औरत की है मनोर्मा के दो बेटे थे बड़ा बेटा रमेश और छोटा बेटा सुरेश मनोर्मा के दोनों ही बेटे जवान हो गए थे लेकिन उसे पहले अपने बड़े बेटे की शादी करनी थी उसने एक लड़की देखा जहां से उसे बहुत दहेज मिल रहा था लड़की थोड़ी मोटी थी लेकिन दहेज के कारण मनोर्मा ने अपने बड़े बेटे की शादी उससे करवा दी लड़की का नाम भारती था भारती अपने मोटापे के कारण कोई भी काम जल्दी जल्दी नहीं कर पाती थी और वो बहुत ही जादा शरीफ और मासूम भी थी तेज तरार और चालाकी जैसी चीजे उसके अंदर थी ही नहीं जिस कारण कुछी दिनों में भारती की सास मनोर्मा उससे परिशान हो गई थी इसी तरह एक दिन बहु ओ भारती बहु जरा कूगर की सीटी लगने से पहले गैस बंद कर देना ठीक है मम्मी जी अभी कर देती हूँ मनोर्मा ने जब भारती को गैस बंद करने के लिए कहा था तब कूगर की सीटी आने वाली थी और मनोर्मा चाहती थी कि कूगर की सीटी आने से पहले भारती गैस बंद कर दे लेकिन हुआ ये कि जब तक भारती उठकर गैस बंद करने के लिए रसोई तक पहुँची अब क्या होगा मम्मी जी? मम्मी जी की बच्ची अब कुछ नहीं होगा, अब दोबारा से चावल बनाना पड़ेगा और इस बार चावल तू ही बनाईगी, समझी? ठीक है मम्मी जी? क्या ठीक है? एक काम कर तू रहने दे, अगर तू चावल बनाने लगी ना, तो आधी राथ हो जाएगी, मेरे दोनों बेटों को भूका सोना पड़ेगा, तू रहने दे, मैं खुदी चावल बना लूँगी ठीक है मम्मी जी? अब भट्जा, निकलने की जगा तो दे, मोटी कहींगी, एक काम फटा फट नहीं होता है इस ओरत से ठीक है मम्मी जी? जैसा कि भारती का शरीर मोटा था, इसलिए मोटा पे की वज़े से उसके अंदर आलस कूट कूट कर भरा हुआ था भारती के आलस से उसका पती और उसकी सास बहुत परिशान रहते थे भारती के आलस की वज़े से मनोर्मा को बढ़ापे में भी घर का काम करना पड़ता था वैसे भारती चाहे कितना भी आलसी हो, लेकिन वो अपनी सासुमा से प्यार बहुत करती थी वो कभी किसी को उल्टा जवाब नहीं देती थी दूसरी तरफ रसोई में खाना बनाते हुए मनोर्मा गुस्से में बड़बडा रही थी ए भगवान मेरी मती मारी गई थी जब मैंने इसको अपने घर की बहु बनाया था कोन सी मन Iron घरिं में मैंने इसको पसंद किया था इस उम्र में तो लोगों की सास आराम करती है थन्ड में रजाई में पड़ी रहती है और बहु सारा काम करती है लेकिन मेरी किसमत में सास होने का स्रुक कहां लिखा है तभी वहाँ पर आराम आराम से चलते हुए भारती आती है और अपनी सासू मा से कहती है क्या हुआ मम्मी जी बड़ बड़ा क्यों रहे हो कुछ चाहिए क्या हाँ जहर ला कर दे दे मुझे जहर की जरूरत है मुझे अभी ला कर देती हूं मम्मी जी नहीं नहीं तू रहने दे महरानी जब तक तू जहर लेकर आएगे तब तक मेरा मूड ही बदल जाएगा क्या आप मरने के लिए जहर मंगवा रही थी नहीं नहीं खाने में डालने के लिए मंगा रही थी जहर डालने से खाने में अच्छा स्वाध आ जाता है ना इसलिए अच्छा ऐसा भी होता है क्या लेकिन मम्मी जी कम जहर डालना खाने में कहीं ऐसा ना हो हम सब मारे जाए भारती की इस बात पर मनौर्मा देवी की आखों में आसु आ जाते है वो अपनी किस्मत को कोजने लगती है और माधा पीट कर आसमान की तरफ देख कर कहती है हे भगवान मेरे बड़े बेटे की किस्मत में तूने ऐसी पत्नी लिख दी लेकिन मेरे छोटे बेटे की पत्नी को बड़ी फूर्तीली रखना ताकि इस बुढ़ापे में मुझे ठंसे कुछ तो आराम मिले शायद उस समय मनोर्मा देवी की जुबान पर सरस्वती का वास था क्योंकि जैसा उसने चाहा था वैसा ही हुआ कुछ समय बाद उसके छोटे वेटे की भी शादी हो गई अब सरीता घर में छोटी बहू बन कर आ गई थी सरीता पतली दुली और बहुत ही चालाग दिख रही थी सरीता से मनोर्मा को बहुत सारी उमीद थी और फिर एक दिन भारती बहू एक काम कर सबके लिए आलू के पराठे बना दे चीक है मम्मी जी तब ही वहाँ पर सरीता आती है और कहती है लेकिन मम्मी जी आलू के पराठे तो मैंने बना कर रख दिये हैं क्या बना दिया लेकिन कब जब आप उजा कर रही थी तब मैंने आलू बाला मसाला तयार किया और पराठे बना दिये सरीता की बात सुनकर मनोर्मा की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा उसे ऐसा लगा जैसे देवी मा उसकी मननत पूरी करने खुद आ गई हूँ फिर उसने भारती की तरफ गुस्से में देखते हुए कहा पराठे तो बन गए हैं अब तुझा कर बाल्टी में रखे खपड़े दो दे एक मिनट कौनसे कपड़े ममी जी जो बातरूमे रखे थे हाँ बहु ममी जी वो तो मैने धो दिये क्या दो दिये लेकिन कब जब मैं नहाने गई थी तब ही मैंने बातरूमे रखे सारे कबड़े धो दिये थी और मैंने उन्हें चत पर सुखने के लिए भी डाल दिया अब तो खुशी के मारे मनोर्मा के बस प्राण ही निकलने वाले थे ऐसी रफ्तार वाली बहु पाकर उसको मोक्ष की प्राप्ती जैसा अनुभव हो रहा था तब ही उसने भारती की तरफ देखा सीप कुछ छोटी बहु से तुस्से छोटी है लेकिन कितनी फूर्ती है इसके अंदर ठीक है ममी जी चुप कर जब देखो ठीक है ममी जी ठीक है ममी जी एकदम चुप हो जाब ठीक है ममी जी भारती की बात सुनकर मनोर्मा ने फिर से एक बार अपना माथा पीट लिया अब तो ये रोज की कहानी हो गई थी एक दिन भारती जब आंगन में जाडू लगा रही थी तब उतनी देर में सरीता ने कपड़े भी धू दिये और खाना भी बना लिया तब ही भारती सोफे पर बैठी मनोर्मा से बोली ममी जी थोड़ा पैर उठा सकती हो क्या पैर किसलिये तुम मुझे उठा दे ठीक है ममी जी लिकिन आप उठकर क्या करोगी चुप हो जा मेरी मा तब ही वहाँ पर सरीता आती है और कहती है भाबी जी आप रहने दीजिये मैं लगा देती हो जाड़ू मनोर्मा भारती के आलस और धीमी रफतार से बहुत चड़ती थी और जब से घर में सरीता आई थी तब से सरीता की रफतार देखकर मनोर्मा को भारती पर और गुस्सा आता था एक दिन सरीता मनोर्मा से कहती है बबी जी भाबी इतनी आलसी क्यों है पता नहीं ये शुरुआत से ऐसी ही है कोई काप ठीक से नहीं करती है सरीता अब अपनी सास मनोर्मा को भारती के खिलाव भढ़काने में लग गई थी इस बात का एहसास भारती को भी हो गया था लेकिन वो किसी से कुछ नहीं कहती पिर एक रात जब सारे सोने जा रहे थे तब मनोर्मा भारती से कहती है सरीता का इस तरह भारती पर हसना उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा लिकिन उसने कुछ नहीं कहा तभी सरीता जट से रसोई में गई और फट से अपने कमरे में जली गई उधर भारती और मनोर्मा भी अपने अपने कमरे में चले गई अगली सुभर सबसे पहले सरीता उठी उसने जैसे ही चाय बनाने के लिए माचिस जलाई तभी पूरी रसोई में जोर का धमाका हुआ और चारो तरफ आग लग गई पहले धमाके और फिर सरीता की चीक सुनकर सब लोग रसोई की तरफ भागे उन्होंने देखा कि सरीता ठीक तो है लिकिन वो पूरी तरह से आग से घिरी हुई है धीरे धीरे आग बढ़ रही थी तभी भारती आग मसलते हुए वहाँ पहुँचती है भारती करीब करीब आधी नीन में थी लेकिन तभी सरीता बहुत जोर का चिलाई सरीता की आवाज भारती के कान तक पहुँच गई थी सभी लाचार और वीबस होकर सरीता को देख रहे थे सरीता को भी लगा कि उसका अंत समय आ गया है लेकिन तभी भारती ने पहली बार फूर्ती दिखाते हुए किचन के परदे को साइड किया और कंबल लेकर सरीता के पास पहुँच गई भारती को सब लोग हैरानी से देख रहे थे कंबल में लपेट कर भारती सरीता को आग से बाहर ले आई भारती ये सब तो ने कैसे किया पता नहीं ममी जी मुझे ऐसा लगा कि मैं नहीं जाओंगी तो सरीता मर जाएगी इसलिए मैं चली गई मनोर्मा की आलसी बहु ने अपनी जान पर खेल कर उसकी फूर्तीली बहु को बचा लिया था उसकी फूर्ती देखकर सभी लोग हैरान थे सरीता कहते हैं जल्दी का काम शैतान का होता है कल तुमने गैस को ठीक से देखा नहीं होगा इसलिए ये सब हुआ है लेकिन भगवान की कृपा है कि तुम बच गई मुझे माफ कुर्दु भावी मैं आगे से ख्याल रखूंगी नहीं नहीं सरीता तु आज से गैस का कोई काम नहीं करेगी भारती कर लिया करेगी तुर घटना से देड़ ही भला है मनोर्मा की इस बात पर उसके बहु बेटे ठहा के लगा कर हसने लगे और इस तरह अब वो पूरा परिवार खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत करने लगा एक समय की बात है दिली नाम की एक छोटे से शहर में राधिका अपने पती संतोश और अपनी सास दम्यंदी के साथ रहा करती थी राधिका गर्बवती थी और कुछी महीनों में अपनी पहली संतान को जन्म देने वाली थी घर में खुशियों का माहोल था सभी बहुत खुश थे और फिर कुछ महीने ऐसे ही निकल जाती है एक दिन राधिका को प्रसर्व पीड़ा होती है और उसे अस्पताल पहुचाया जाता है हॉस्पिटल रूम के बाहर दम्यंती और संतोश चिंता में खड़े होती है कि तभी डॉक्टर अपने हाथ में संतोश के संतान को लेकर आती है आपको बेटी हुई है और वो पूरे तरीके से ठीक है लेकिन हम राधिका जी को नहीं बचा पाए ऐसा कहकर डॉक्टर संतोश की बेटी को दम्यंती के हाथ में दे देती है दम्यंती जब बच्ची का चहरा देखती है तो चिलाते हुए कहती है हे भगवान ना जाने हमारे घर में ये मन्हूस कहां से आ गई शकले से इतनी काली है कि कोईला का रंग भी इसके आगे कम पड़ जाए उपर से टकली भी है इसके सर पर एक भी बाल नहीं है नहीं ये मेरी पोती नहीं हो सकती ऐसा कहकर दम्यंती बच्ची को संतोष के हाथ में पकड़ा कर वहां से चली जाती है बिचारा संतोष समझ नहीं पाता कि वो अपनी बच्ची की इस दुनिया के आने की खुशी में खुशो या फिर अपनी बीवी के इस दुनिया से चले जाने की दुख में दुखी हो फिर भी जैसे तैसे वो खुद को संभालता है और अपनी पत्नी का अंतिम संसकार करता है क्योंकि दम्यंती संतोष के बच्चे को आँख उठा कर भी नहीं देखती इसलिए वो खुद ही अपनी बेटी का नाम करण करता है और उसका नाम कनक रखता है समय इसी तरह बीतने और उसे बहुत नफर्त करती थी फिर एक दिन जैसे ही संतोष ऑफिस से घर आता है दम्यंती उसे अपने पास बठा लेती है और कहती है देख संतोष मेरे पास एक बहुत अच्छा रिश्टा आया है और तु भी जानता है कि तीरी उम्र अभी कुछ जादा नहीं है तेरे पूरे जिन्दगी पड़ी है बिताने को तू क्या अकेले रहकर अपने पूरे जिन्दगे नरक करना चाहता है क्या मेरी बात मान और दूसरे शादी कर ले मैंने लड़की को देख लिया है लड़की बहुत सुन्दर है और उसकी एक छोटी सी बेटी भी है बिचारी का पती एक सड़क दुरखटना में मर गया वो लोग भी लड़के के तलाश कर रही है देख मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ और कभी ये दुनिया छोड़कर चली जाओ ये भी नहीं जानती इसलिए मेरे जीते जी तू वापस सी अपना घर बसा ले मैं तुझे ऐसी अकेले नहीं द अच्छा सुन शाधी के पहले लड़की को मत बताना कि तीरी एक बेटी भी है तुझ जानता है कि तीरी बेटी कितनी बदसूरत दिक्ती है अगर उस लड़की को पता चल गया तो पता नहीं वो शाधी करेगी भी या नहीं पर मा ये तो गलत बात है अरे कुछ गलत नहीं है जब वो इस घर में आएगे तब हम उसे सब बता देंगे संतोश अपनी मा की बार टाल नहीं सकता था इसलिए वो दूसरी शादी के लिए हां कर देता है और फिर कुछी दिनों में अच्छा महुरत देखकर दम्यंती संतोश और महिनी की शादी करा दीती है महिनी दिखने में बहुत खुबसूरत थी और उसकी तीन साल की बीटी रुपाली भी अपनी मा की ही तरह अतियंत आकरशक और खुबसूरत थी शादी के बाद महिनी और रुपाली संतोश के घर आ जाती है रुपाली मुहिनी का हाथ छुडा कर पूरे घर में घूमने लगती है तभी घूमते घूमते रुपाली कनक के रूम में पहुंचाती है जैसे ही वो कनक को देखती है वो चिला पड़ती है चुडेल यहाँ पर चुडेल है रुपाली के चिलाने की आवाज सुनकर सभी उसके पास जाती है तबी मोहिनी की नजर भी कनक पर पड़ जाती है और वो संतोस से पूछती है संतोस जी ये कौन है? मोहिनी ये मेरी बेटी कनक है, मेरी पहली पतनी की बेटी पर आपने तो मुझे ऐसा कुछ नहीं बताया था कि आपकी कोई बेटी भी है अरे मोहिनी बहो ये रहे या ना रहे हमेंसे कोई फरक नहीं पड़ता हमारे लिए ये बहुत मनहुस है इसलिए हमने तुझे इसके बारे में नहीं बताया और तु चिंता मत कर, तुझे इसका ध्यान रखने की भी कोई जरूरत नहीं है, तो तो बस अपना और संतोष का ध्यान रख ऐसा कहकर दम्यन्ती मोहिनी को उसके कमरे में ले जाती है, समय इसी तरह बीतने लगता है कनक को संतोष के अलावा कोई भी प्यार नहीं करता था, ना ही कोई उसके तरफ दया भावना से देखता था देख कनक बेटा, मैं तेरे लिए कितनी प्यारी फ्रॉक लेकर आया हूँ संतोष कनक को इतना प्यार करता था, ये देखकर मोहिनी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था फिर एक दिन अचानक से दम्यंती के घुटनों में तेज दर्द उठता है इसलिए संतोष दम्यंती को अपनी गाड़ी में बठा कर हॉस्पिटल जाने लगता है कि तभी उनके गाड़ी का हाईवे पर एक बहुत बुरा एक्सिडेंट हो जाता है जिसमें संतोष और दम्यंती की मौके पर ही मौत हो जाती है कनक का एक मात्र सहारा भी उससे छिन जाता है और उसके पिता के मृत्यू के बाद उसके सोतेली मा का वहवार उसके साथ अब और भी जादा बुरा हो जाता है मा मीरी टीचर आज बहुत गुशा कर रही थी वो कह रही थी कि मैंने कई महिने से स्कूल के फीस नहीं भरी है प्लीज अब जल से जल मेरे स्कूल के फीस भर दीजिए मुझसे तो तु अब बिलकुल उमीद मत रख कि मैं तेरे स्कूल के फीस भरूँगी मेरे लिए तु जीए या मरे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता अगर मुझे पता होता कि तु जैसी काली गंजी मन्हूस लड़की इस घर में रहती है तो मैं इस घर में शादी करके कभी नहीं आती तेरा बाप भी खुद तो मर गया और तुझे मेरे सर पर छोड़ गया अपने सोतेली मा की ये बात सुनकर कनक का दिल तूट जाता है और वो वहां से जाने लगती है कि तबी रुपाली वहां आ जाती है मा मुझे 10,000 रुपे चाहिए मेरी फ्रेंड की शादी है और मुझे पहनने के लिए एक सुन्दर से लहेंगा और मेकप करने के लिए एक अच्छी से मेकप केट चाहिए हाँ बेटा अभी निकाल कर देती हूँ एकदम बढ़िया क्वालिटी का लहेंगा लेना जिसमें तू एकदम परी जैसी दिखे मैं चाहती हूँ कि पूरी शादी में मेरी बेटी जैसा सुन्दर कोई ना दिखे आपके बेटी जितनी सुन्दर कोई है भी नहीं मा ये बात तो तुने सौ आने की सच कही है ये सम देख कर कनक आखों में आसों लिए अपने कमरे में चली जाती है कुछ दिन इसी तरह बीट जाती है और फिर एक दिन रुपाली अच्छे से तयार होकर घर से निकल जाती है वो सुबह की निकली होती है और अब शाम हो जाती है मुहिनी चिंता में आ जाती है वो कईम बार रुपाली को फोन भी लगाती है पर अन्तु रुपाली फोन नहीं उठाती पता नहीं मेरी बच्ची ठीक भी है या नहीं सुभ़ से शाम हो गई है उसका कोई अता पता नहीं है उसने कहा था कि शादी जल्दी खतम हो जाएगी पर अब तो रात होने वाली है हे भगवान कहीं मेरी बच्ची को कुछ हो ना गया हो इतनी चिंता करने के कारण मोहिनी की तब्यत काफी खराब हो जाती है यह देखकर कनक मोहिनी से कहती है मा आप चिंता मत कीजी दीदी घर आ जाएंगी वैसे भी शादी जैसे फंक्शन में टाइम लग जाता है कनक से मोहिनी की यह हालत देखी नहीं जाती इसलिए वो रुपाली को ढूलने निकल जाती है परन्तो जब वो शादी के कारण पर लिखे एड्रेस पर पहुँचती है तो उसे पता चलता है कि शादी कलकी है अगर शादी कलकी है तो दीदी अभी कहां गई है तबी जिस घर के एड्रेस पर कनक आई थी उस घर से एक लड़की निकल कर बाहर आती है अगर तुम रुपाली के बारे में पूछने आई हो तो मैं बता देती हूँ कि रुपाली कलब गई है और वो भी अपने आवारा दोस्तों के साथ मैंने उसे कई बार मना किया पर अन्तूस ने मेरी बात ही नहीं सुनी आपका बहुत बहुत शक्रिया इसके बात कनक उस लड़की के बताय हुए कलब के एड्रेस पर पहुंचाती है वो जैसे ही अंदर जाती है तो देखती है कि रुपाली अपने आवारा दोस्तों के साथ दारू पीकर पार्टी कर रही होती है जैसे ही रुपाली की नजर कनक पर पढ़ती है वो म्यूजिक रुखवा कर तेज आवाज में कहती है तू यहां क्या कर रही है तुझे यहां का एड्रेस किसमें बताया उसे कोई फरक नहीं कड़ता दीदी आप घर चलिए मा आपका इंतिजार कर रही है आपकी वज़े से वो बहुत चिंता में है और इसे कारण उनके तब्यत भी खराब हो गई है जब रुपाली के मा की दोस्त कनक को देखते है तो वो उसका मज़ाग बनाने लगती है रुपाली यह टकली तेरी बहन है हे भगवान विश्वास नहीं होता तुम दोनों बहने हो अरे यह मेरी बहन नहीं है मेरी सोतेली बहन है और तुम लोग की मुझे किस से कंप्यर करने में लगे हो मैं कहां और ये कहां उसके बाद रुपाली भी अपने फ्रेंट्स के साथ मिलकर कनक का मजवाग बनाने लगती है कनक आखों में आसो लिये कलब के बाहर आ जाती है अगर मेरा रंग काला है मेरे सर पर बाल नहीं है और मैं बस सोरत हूँ तो क्या इसमें मेरी गलती है भगवान ने मुझे ये रूप दिया है आखिर इसमें मेरा क्या दोश है जो ये लोग मुझे ऐसे नामों से बुलाती है क्यों वो मेरा इतना मजवाग बनाती है आखिर मैंने क्या किया है ऐसा कहकर कनक रोने लग जाती है कि तबी उसके नजर जमीन पर गिरी एक घायल चुडियां पर जाती है ही भगवान ये चुडियां तो बहुत घायल है मुझे इसके मरम पटी करनी होगी नहीं तो ये यहीं पर अपने प्राण त्याग देगी कनक जल्दी से एक कैमिस्ट पर जाती है और कुछ दवाई खरीद कर उस चुडियां की चोट पर लगा देती है कनक के ऐसा करती ही वो चुडियां एक सुंदर सी परी के रूप में बदल जाती है तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवात कनक अगर तुम मेरी मदद नहीं करती तो शायद मैं इस रूप में हमेशा के लिए कैद रहती मैं तुम्हारी शुक्र गुजार हूँ आपको शुक्रिया अद्या करने की कोई जरूरत नहीं है मैं एक इनसान हूँ और इनसाने दिखाना मेरा फर्ज है अगर ऐसा है तुम दयालू के साथ साथ बहुत समस्दार भी हो मैं तुमसे बहुत प्रसन हूँ इसलिए मैं चाहती हूँ तुम मुझसे कोई वर्दान मांगो अगर ऐसा है तो आप मुझे खुबसुरत बना दीजी लोग मेरी इस रूप का बहुत मजाग बनाते हैं अगर मैं खुबसुरत हो जाओंगी तो लोग मेरा मजाग नहीं बनाएंगी और मैं शान्ती से इस दुनिया में जी पाऊंगी कनक के इतना कहते ही परी कुछ मंत्र पढ़ती है और अपनी छड़ी घुमाती है परी के ऐसा करते ही कनक अतियंत सुन्दर हो जाती है और उसका सपाट सर बालों से भर जाता है उसके बाल बहुत लंबे हो जाती है मैंने तुम्हारी इच्छा पूरी कर दी है साथ ही साथ मैंने तुम्हारे बालों को अत्यधिक लंबा कर दिया है और ये बाल कोई मामूली बाल नहीं है ये जादूई बाल है इन बालों के आगे तुम कोई भी इच्छा प्रकट करोगी तो वो पूरी हो जाएगी आपका बहुत बहुत धन्यवाद परी जी इसके बाद वो परी वहाँ से चली जाती है और कनक भी अपने घर आ जाती है जब वो घर आती है तो देखती है कि रुपाली वहाँ पहले से ही मुझूद है तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रही हो दीदी मैं कनक हूँ आपने मुझे पहचाना नहीं इसके बाद कनक रुपाली और मोहिनी को सारी बात बताती है और उन्हें ये भी बताती है कि अब उसके बाल जादूई हो गई है ये सुनकर मोहिनी कहती है मुझे माफ कर दे कनक बेटा मैंने तुझे गुसे में कितना कुछ कह दिया पर मैं सच कह रही हूँ मैं रुपाली की चिंता में थी इसलिए मैंने तुझे इतना कुछ कहा और हाँ मुझे एहसास हो चुका है कि मैंने तेरे साथ कितना गलत किया है मैंने आज तक जो भी किया है उसके लिए मुझे माफ कर दे बेटा कनक बहुत भोली थी अपनी मा के दो मिठे शब्द सुनते ही वो उसे माफ कर देती है बेटा तु यहीं बैट मैं तेरे लिए तेरे मन पसंद आलू के पराठे बना कर लाती हूँ ऐसा कहकर मोहिनी रसुई में चली जाती है मोहिनी के पीछे पीछे रुपाली भी जाती है मा क्या अभी अभी आपने जो कहा वो सच था बिल्कुल भी नहीं अरे मुझे तो वो लड़की अभी भी फूटी आख नहीं लुभाती पर अब उसके पास वो जादूई बाल है इसलिए मैंने प्लैन बनाया है कि मैं उसके पराठे में नशे की दवाई मिला दूँगी और फिर उसे खाते ही वो बेहोश हो जाएगी जिसके बाद हम उसके जादूई बाल काट लेंगे और उसके बाद हम उस जादूई बाल के जादू का इस्तेमाल करेंगे और इस दुनिया के सबसे अमीर लोग बन जाएंगे क्या बात है माँ आपने तो बड़ा ही कमाल का आइडिया निकाला है इसके बाद मोहिनी नशे वाले पराठे बनाती है और कनक को खिला देती है कनक भी खुशी खुशी में पराठे खा लेती है और फिर वहीं वेहोश हो जाती है जिसके बाद मोहिनी और रुपाली कैंची की मदद से कनक के जादूई लंबे बाल काटने लग जाती है लेकिन इसका उल्टा ही हो जाता है वो कैंची मोहिनी और रुपाली दोनों के बाल काट देती है और उन दोनों को गंजा कर देती है साथ ही साथ वो दोनों बहुत ही बदसूरत भी हो जाती है जैसी ही कनक को होश आता है वो मोहिनी और रुपाली को इस हालत में देख कर हैरान रह जाती है और इसके बाद उसे सारी कहाने का पता चलता है मा दीदी आपने ऐसा क्यों किया अगर आपको कुछ भी चाहिए था तो मुझे आप बता दे दी मैं अपने जादू लंबे बालों के जादू से सब कुछ आपको दे दे दी लेकिन आपने मेरा फाइदा उठाया और मुझे धोका दिया मैं बच्पन से आप दोनों के साथ सरफ इस उमीद से रहती आई कि एक दिन तो ऐसा आएगा जब आप दोनों मुझे प्यार करेंगे पर शायद मैं गलत थी अब मैं यहाँ से जा रही हूँ ऐसा कहकर कनक अपना सामान लेकर घर से निकल जाती है और अपने जादूई लंबे बालों की मदद से एक छोटा सा घर ले लेती है और अपने जादूई बालों की साहिता से अपनी पढ़ाई पूरी करने लगती है और हसी खुशी जीवन बिताने लगती है परी का जादूई मक्मली घागरा चोली ये कहानी मथुरा में रहने वाली अमरिता नाम की लड़की और उसकी सोतेली मा कामना देवी की हैं अमरिता की पिता ने पहली पतनी के मर जाने के बाद कामना देवी से दूसरी शादी की थी लेकिन कुछी समय बाद उनकी खुद भी मृत्यू हो गई तब से कामना को ही अमरिता को पालना पड़ा इस वज़े से वो उसे अपने सर का बोज समझने लगी उसको ना पसंद करने अमरिता की जब पहली मा जिन्दा थी तब उसने सिलाई सीखी थी आज वही सिलाई उसके बहुत काम आ रही थी क्यूंकि उनके घर में कमाने वाला कोई नहीं था सिलाई करके जो पैसे आते थे उसी से अमरिता और कामना देवी दोनों का जीवन चल रहा था उसके मावजू कामना देवी को अमरिता बिल्कुल पसंद नहीं थी वो हमेशा किसी भी तरह से उसका बुरा ही सोचती रहती थी एक दिन अमरिता घर में ज़ाड़ू लगा रही थी तबी उसने अपनी सोतेली मा से कहा मा आप थोड़ी देर के लिए दूसरी तरफ खड़ी हो जाएए मुझे इधर ज़ाड़ू लगानी है अरे ज़ाड़ू लगा रही है तो मैं क्या करूं मैं यहां खड़ी हूं और यहीं खड़ी रहूंगी जाओ यहां से मेरे सर्मत खाओ मन्हूस कहीं की जरा सा हट जाओगी तो क्या हो जाएगा इतना भी क्या करना जुबान चला रही है तुझे तो अभी बताती हूँ ऐसा कहकर कामना अमरिता को जोड़दार चाटा जड़ देती है थपड़ खाने के बाद अमरिता कामना से कहती है बिना फालतू में मार क्यों रही हो जाड़ू लगा रही हो तो थोड़ा साइड हटने के लिए ही तो बोला था घर के काम भी मैं ही करूँ काम करके घर भी मैं ही चलाऊँ उसके बाद भी आपकी डाट सुनू और पिटाई खाऊं सो अलग अगर मेरी मा ने मुझे कपड़े सिलने की कला ना सिखाई होती तो पता नहीं क्या होता जादा बकवास करने की जरूरत नहीं है समझे तुम तुम से जितना कहा चाता है उतना ही किया करो अगर जादा पटर पटर की ना जुबान खीच कर हाथ में दे दूंगी समझी आई बड़ी घर में आई दिन ऐसे जगड़े होती ही रहती थी आज इसी जगड़े के दोरान दर्वाजे पर गाउं की रानी की दो सैनिकों के साथ दस्तक होती है अरे घर में कोई है क्या अमरिता बेटी घर में ही होना जरा बाहर तो आना अमरिता आवाज सुनकर बाहर आती है तो देखती है कि बाहर रानी साहिबा आई हुई है उन्हें देखकर अमरिता बहुत खुश होती है और कहती है अरे रानी साहिबा आप यहां कैसे आना हुआ आएए ना अंदर चलिए हमारे छोटे से घर में आपको तो इतने छोटे घर की आदत नहीं होगी ना अरे नहीं नहीं अमरिता मैं यहां बैठने नहीं आई हूँ मैं यहां को जरूरी काम से आई हूँ जैसे कि तुम जानती ही होगी मेरी बहुरानी गर्भवती है अभी उसका साथवा महिना चल रहा है एक महिने बाद उसके गोद भराई के रस्म होगी बहुत बड़ा जैशन रखा जाएगा अरे वाह रानी जी ये तो सच में बहुत खुशी की बात है तो कितने अच्छे कपड़े सिलती है ये तो पूरे गाउं को पता है इसलिए तुझे मेरे लिए 15 मखमली घागरा चोली सिलना होगा वो भी एक महीने के अंदर ही लेकिन रानी जी एक महीने के ही बना पाऊंगी इतना सारा घागरा चोली में के लिए नहीं सिलती है लेकिन तुम जो सिलाई करती हो उसकी तो बात ही अलग है मुझे आपके इन बातों से बहुत खुशी मिली लेकिन जल्दी बाजी में मैं काम खराब नहीं करना चाहती मैं जो भी काम करती हूँ अराम से करती हूँ पर अच्छा करती हूँ देख अमरिता तू कोशिश करेगी तो तू अराम से सारा घागरा चोले तयार कर पाएगी एक बात याद रखना सारे घागरा चोले जबरदस्त होने चाहिए ये ले आधे पैसे रानी अमरिता को पैसे देनी लगती है लेकिन अमरिता मना कर रही थी तबी वहाँ पर उसके सोतेली मा आती है और रानी के हाथों से जट से पैसा ले लेती है और रानी से कहती है अरे रानी जी अब बेफिकर होकर जाएए मेरी बेटी बहुत महनती है ये एक महिने के अंदर अंदर आपको 15 मकमली घागरा चोली तयार करके दे देगी ये तो इसके बाई हाथ का खेल है ठीक है मैं चलती हूँ लेकिन एक बात का ध्यान रखना अगर एक महिने के अंदर अंदर 15 मकमली घागरा चोली बनकर तयार नहीं हुए तो मैं इस लड़की को बिल्कुल नहीं छोड़ूँगी समझ गई तूँ इतना कहकर रानी वहां से चले गई रानी के जाती ही अमरिता टैंशन में आ गई एक महिने में 15 घागरा चोली सिलना ये तो उसकी लिए नामुम्किन था एक महिने तक बहुत महनत करने के बावजूद जाद से जाद वो 6-7 घागरा चोली ही सिल सकती थी दूसरी तरफ कामना देवी खुशी खुशी पैसे गिन रही थी तब ही अमरिता ने गुसे में उससे कहा तुमने रानी से पैसे क्यों लिये एक महिने के अंदर अंदर में 15 घागरा चोली कैसे सिल्पाऊंगी वो भी मकमली कपड़ी का पता नहीं आपकी अकल कहा चली गई है ओ लड़की जादा बोल मत अकल की अंधी तुम हो मैं नहीं समझी आई हुई लक्षमी को पैरों से ठुकरा रही थी इतने सारे पैसों से मैं कितना कुछ खरीद सकती हूँ ये पैसे मैंने रख लिये हैं अब तुम जाकर महनत करो क्योंकि अगर तुम 15 घागरा चुली नहीं सिल पाई तो राने से बहुत डाट पड़ेगी तुम्हें बिचारी अमरिता महनत करने में जुट गई देखते ही देखते 29 दिन बीद गए दिन रात महनत करके खाना पीना सब भूलकर अमरिता घागरा चुली सिल रही थी गए और इतनी महनत के बाद भी अभी सिर्फ पांच ही घागरा चुली तैयार हुए हैं दर्द से पूरा बदन दुखने लगा है मेरा ऐसा कहते हुए अमरिता उठकर थोड़ा सा टहलने के लिए घर के बाहर आती है तबी वो देखती है कि बाहर तो बहुत तेज तुफान चल रहा है और बारिश हो रही है और उसी तुफान और बारिश के वज़े से एक चुडिया का घोसला जमीन पर गिर गया अरे रे इतनी बारिश और तुफान में बिचारी चुडिया का घोसला गिर गया उसमें तो अंडे भी है वही सामने एक घोसला गिरा हुआ था जिसके अंदर अंडे थी और एक चुडिया उसके उपर ही उड़ रही थी बारिश और तुफान की फिक्र ना करते हुए अमरिता उस घोसले को उठाती है और उसे अपने घर के अंदर ले जाकर रख देती है अब चिंता की कोई बात नहीं है अच्छा हुआ इसको समय पर देख लिया था मैंने वरना इस चुडिया के साथ अनर्थ हो जाता चुडिया अमरिता की पीछे-पीछे उसके घर के अंदर आ जाती है और अमरिता जहां घोसला रखती है वो उस घोसले के उपर बैट जाती है ये सोच कर कि तुफान थमने पर वो चुडिया खुदी चली जाएगी अमरिता उस चुडिया को कुछ नहीं कहती और वापस अपने काम में व्यस्थ हो जाती है और दुखी मन से कल के बारे में सोचने लगती है पता नहीं कल क्या होगा मेरे साथ बस कुछ ही घंटे बाकी है कल सुबह होते ही रानी साहिबा घर आ जाएंगी मैं तो सिर्फ पांच ही घागरा चोली सिल पाई हूँ ना जाने क्या जवाब दूगी मैं कल उन्हें हे भगवान क्या करूं कुछ समझ नहीं आ रहा तबी वहाँ पर कामना देवी आती है घागरा चोली देखकर अमरिता से कहती है बाप रे बाप इतने दिनों में तुमने सरफ पांचे घागरा चोली सिला है तुमसे तो कोई भी काम ढग से और जल्दी नहीं हो पाता हर काम को करने में कई घंटे लगा देती हो शरम नहीं आती आपको ये सब बोलने में दिन रात मेहनत करके इन घागरा चोली को सिलने में लगी हूँ मैं एक बार भी मेरी मदद करने नहीं आई तुम और अब मुझ पर चिला रही हो अमरिता की ये बात सुनकर कामना देवी को बहुत गुस्रा आता है और वो गुस्रे में कहती है तुम उसे जुवान लडा रही हो मन तो करता है मार मार के तेरी हड़ी पसली एक कर दूँ अगर तेरी वज़े से मेरे पेट नहीं पर रहा होता तो कबके तेरा काम खतम कर चुकी होती लेकिन खुशी तो मुझे इस बात की है कि अब मुझे कुछ भी नहीं करना पड़ेग अब जो करेगी कर राने सहिबा करीगी तेरे साथ तो नहीं अब उनका काम जो नहीं किया और उन्होंने जो पैसे दिये थे वो सारे पैसे तो मैं पहले ही खतम कर चुकी हूँ इतना कहकर कामना देवी वहाँ से चली जाती है कामना देवी के जाने के बाद अमरिता रोते हुए हाथ जोड़कर उपर वाले से प्रात्ना करने लगती है हे भगवान क्या पाप किये है मैंने क्यों मुझे ये सजा दे रहे हो क्या करूंगी मैं अब ये दुस्ट औरत सारे पैसे भी खर्च कर चुकी है अब मैं रानी साहिबा को क्या जवाब दूँगी तबी अचानक से अमरिता के कानों में बहुत ही प्यारी सी आवाज आती है ओ प्यारी अमरिता तुम रो क्यों रही हो? मैं हो ना तुम परिशान मत हो कौन? कौन बोला? किसने मेरा नाम पुकारा? इधर देखो अमरिता मैं चुड़ियां बोल रही हूँ अरे तुम तो वही हो जिसके गोसले को बचाने के लिए मैं घर में ले आई थी तुम बोल सकती हो मैं सिरफ बात ही नहीं कर सकती मैं तुम्हारे समस्या का समाधान भी कर सकती हूँ मतलब क्या कहा तुमने तुम मेरी मदद कैसे करोगी मुझे कुछ समझ नहीं आया तुम तो एक मामूली सी चुडिया हो तुम कैसे मेरी मदद करोगी अमरिता की ये बात सुनकर वो चुड़िया एक बहुत खुपसुरत परी के रूप में बदल जाती है और कहती है मैं कोई मामूली सी चुड़िया नहीं हूँ अमरिता मैं केवल मामूली चुड़िया बनकर धरती लोग पर रहती हूँ क्योंकि रानी परी द्वारा मुझे ये कार्रे मिला हुआ है कि मैं साधारन सी चुड़िया बनकर प्रित्वी लोग पर रहूँ और जरूरत मन लोगों की मदद करूँ लेकिन आज पहली बार मुझे मदद की जरूरत थी जब मेरा घोसला नीचे गिरा तो मैं बहुत घबरा गई थी लेकिन उस वक्त मेरी मदद करने वाली तुम थी जो सबकी मदद करती थी तुमने उसकी मदद की इसलिए मुझे बहुत खुशी हुई और मैं तुम्हारा तही दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ नहीं नहीं परी आप शुक्रिया मत कहिए इंसान होने के नाते मैंने आपके घोसले और नवजात बच्चों को बचाया ये तो इंसानियत होती है तुम्हारे इसी विनर्म दिल और इंसानियत के चलते ही मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ तुम जाकर आराम से सोचाओ और सारी चिंता छोड़ दो कल का नया सवेरा तुम्हारे जिन्द की बदल देगा परी का धन्यवाद करके और उसकी बातों पर विश्वास करके अमरिता जाकर सोचाती है ठकावट की वज़े से उसे तुरंत नींद आ गई दूसरी तरफ परी ने अपने जादू शक्तियों से वहाँ पर दस मखमली घागरा चोली प्रकट कर दिये जो दिखने में बहुत खुब सुरत थे ऐसा करके परी ने वापर शुड़िया का रूप लिया और अपने घोसले सहित वहाँ से गायब हो गई अगली सुबा होते ही रानी दो सैनिकों के साथ अमरिता के घर आ पहुँची और उसे आवाज लगाने लगी अरे अमरिता, ओ अमरिता, कहा हो, घर पर नहीं हो क्या रानी की आवाज सुनकर कामना देवी फोरण घर के बाहर जाती है और कहती है आईए रानी साहिबा, आपने आने का कस्ट क्यों किया, आपने मुझे बुलवा लिया होता रानी की ये बात सुनकर कामना खुश होते हुए अपने मन में सोचती है अब तो मज़ा आने वाला है, जब रानी साहिबा को पता चलेगा कि अमरिता ने सारे लहंगे अभी तक नहीं सिली, तो क्या हाल होगा उसका, अरे वा, मज़ा आ गया आये नमा रानी जी, घर के अंदर रखे हैं सारे घागरा चोली ऐसा कहकर कामना देवी, रानी को घर के अंदर घागरा चोली के पास लेकर जाती है तबी वहाँ पर अमरिता भी आ जाती है, अमरिता घबरा रही थी दूसरी तरफ कामना देवी मन ही मन बहुत खुश हो रही थी लेकिन रानी वहां रखे जादूी मखमली घागराचोली देखकर बहुत खुश हो गई रानी सहेबा एक केक करके सारे घागराचोली देखने लगती है इतने में अमरिता उनकी लिए चाय बना कर लाती है रानी सहेबा को पीने के लिए देती है, रानी सहेबा चाय पीने लगती है, कि तभी अचानक से कामना देवी रानी सहेबा के उपर गिर जाती है, और गरम गरम चाय रानी सहेबा के उपर गिर जाती है अरे कामना की बच्ची तुने तु मुझे जला ही दिया ठीक से खड़ी नहीं हो सकती है क्या तांगों में जान नहीं दी भगवान ने बत्तमीज कहीं की मैंने कुछ नहीं किया रानी साहिबा सच में मैंने कुछ नहीं किया इतना कहकर कामना देवी घर से बाहर भागने लगती है लेकिन तब ही रानी के साथ आई हुए सैनिक उसे पकड़ लेती है सैनिको इस औरत ने गरम चाय से मुझे जलानी की कोशिश की है इसे फोरण महल में ले चलो और कुछ दिनों के लिए कारावास में डाल दो इतना कहकर रानी अमरिता को बांकी के पैसे देती है और अपने सैनिको और कामना देवी के साथ वहां से चली जाती है अमरिता को पैसे भी मिल गए थे और साथ में उसकी सोतेली मासे छुटकारा भी वो बहुत खुश थी, वो हाँ जोड़कर परी को याद करती है तब ये वहां पर परी प्रकट हो जाती है, तब अमरिता कहती है आपका बहुत बहुत धन्यवाद परी जी, आपने तो एक पल में मेरी सारी तकलीफ ही दूर कर दी अभी तुम्हारी तकलीफ खत्म नहीं हुई है अमरिता इतना कहकर परी वहां पर एक मखमली जादवी घागरा चोली प्रकट करती है और कहती है ये घागरा चोली तुम अपने पास रखो ये तुम्हें सारी मुसीबत से भी बचाएगा और साथ में तुम्हारी सारी जरूरतों को भी पूरा करेगा इसे तुम मेरा आशिरवात समझ कर अपने पास रख लो आपका बहुत बहुत धन्यवाद परी परी वहां से गायब हो जाती है अब अमरिता के जीवन में कोई भी कठिनाईया नहीं थी वो महनत करके कमाती और अपना गुजारा करती अगर उसे कोई मुसीबत होती तो जादूी मखमली घागरा चोली से कहकर अपनी मुसीबते दूर करवा दे थी अब उसे गरीबी से भी छुटकारा मिल गया था और उसके सोतेली मा से भी लोगों की मदद करते हुए अपना जीवन अमरिता खुशी-खुशी वैतीत करने लगी बहुत समय पहले की बात है श्यामपुर नाम के गाओं में सलोनी नाम की लड़की अपनी मा के साथ रहती थी और उन्ही के साथ ममता नाम की लड़की भी रहती थी जो कि उनके घर में नौकरानी का काम किया करती थी वैसे पहले तो ममता की माँ वहाँ पर काम किया करती थी लेकिन अचानक उसकी माँ की मृत्यों हो जाती है जिसके बाद वहाँ पर ममता आकर काम करने लगती है ममता बहुत ही गरीब थी और उसके पास रहने के लिए कोई जगह नहीं थी इसलिए सलोनी के कहने पर उसकी माँ उसे घर पर रख लेती है सलोनी बहुत ही अच्छी रड़की थी लिकिन सलोनी की माँ बहुत घमंडी थी उसने ममता को तो अपने घर रख लिया पर उसके साथ बहुत बुरा व्यवहार करती थी, वो सलोनी को बिलकुल भी अच्छा नहीं लगता था, ऐसे ही दिन बीत रहे थे, एक दिन सलोनी का जनम दिन आता है, जिस दिन सलोनी का जनम दिन होता है, संजोग से उसी दिन ममता का भी जनम दिन होता है, इसलिए सलोनी अप केक काट कर खुश हो जाएगी क्योंकि वो सारा दिन घर का काम करती रहती है इसलिए आप कम से कम उसके जरम दिन वाले दिन उससे एक भी काम मत करवाना सलोनी तेरे कहने पर मैंने उसे यहां पर रख रखा है और हम उसे खाना भी देते हैं इसलिए तुमें उसके जादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है उसके लिए इतना बहुत है इससे जादा अगर हम उसको देने लग गए तो वो हमारे सर पर चड़ जाएगी तुझे अभी नहीं पता ये गरीब लोग कैसे होते हैं ओहो मा मैं आपको समझा समझा कर थक गई हूँ जो आपको ठीक लगे आप वही करो इतना कहकर सलोनी वहां से चली जाती है सलोनी के जनम दिन के लिए उसकी मा ने उसको दो ड्रेस दिलाई थी उनमें से एक ड्रेस को लेकर सलोनी मम मता अज तुम्हारा भी जनम दिन है और मुझे पता है कि मा तुम्हें कुछ भी नहीं दिलने वाली है इसलिए मैंने मा से अपने लिए दो ड्रेस ली थी उसमें से एक ड्रेस तुम रख लो ममता की बात सुनकर सलोनी वहां से चली जाती है सलोनी के वहां से चले जाने के बाद उसकी मा ममता के पास आती है और बोलती है सुन ममता, आज घर के कामों के लावा तुझे इस घर को सजाना भी है सलोनी के जनम दिन पर बहुत सारे महमान आ रहे है इसलिए खाना भी बहुत सारा बनाना है और ये सब तुझे अकेली ही करना है, इसलिए काम में लग चा हाँ हा मा मैंने सारे तयारिया करना शुरू कर दी है मैंने सलोनी से उसके दोस्तों के मन पसंद खाने के मारे में भी पोच लिया है मैं वो सब बना दूंगी देख ममता तेरी मा के जाने के बाद तु इस घर में काम करती है मैंने तुझे इस घर में रहने की जगा भी दी है लेकिन सलोनी चाहती है कि मैं तेरे साथ वैसा बरताफ करूँ जैसे कि मैं सलोनी के साथ करती हूँ और ये मैं बिल्कुल भी नहीं कर सकती भला मैं जिस तरह अपनी बीटी के साथ रहती हूँ उस तरह मैं नुकरानी के साथ कैसे रह सकती हूँ खेर मैं तो तुझे ये बोलने आई थी कि तु सलोनी के बटे में नजर भी नहीं आईगी वरना सलोनी का सारा ध्यान तेरे पर ही रहेगा पार्टी खतम हो जाने के बाद जो भी बचेगा वो तुझे मिल जाएगा ठीक है ठीक है आउंटी इतना पोल कर सलोनी की मा वहाँ से चली जाती है ये सब सुनकर ममता को बहुत बुरा लगता है लिकिन वो सब अंदेखा कर वो अपने कामों में लग जाती है इस तरह उस दिन ममता का भी जनम दिन था लिकिन सलोनी की मा ममता से घर का सारा काम कराती है और पूरे घर को अच्छे से सजवाती है और सब के लिए खाना भी बनवाती है जैसे ही घर का सारा काम खतम हो जाता है सलोनी की मा सलोनी से नजर चुपा कर ममता को थोड़ी देर के लिए कहीं और भेज देती है थोड़ी ही देर में सारे महमान आ जाते है और सलोनी केक काटने वाली होती ही है तबी सलोनी अपनी मा से पूछती है मा मुझे ममता कहीं नजर नहीं आ रही है उसने इतना टेस्टी खाना बनाया है और पता नहीं कहां चली गई है तू ही उसे दोस्त मानती है और तूने उसे सर पर चढ़ा रखा है देखा तेरे बड़े पाटी से कैसे चल कर बाहर चली गई अपनी मा की बातों का सलोनी पर कोई असर नहीं हुआ और वो समझ गई कि उसकी मा नहीं उसको घर से बाहर निकाला है वहीं दूसरी तरफ ममता पेड़ के नीचे बैट कर रो रही थी अगर आज मेरी मा जिन्दा होती मेरा भी जनम दिन मनाया जाता बेशक हमारे पास इतने पैसे नहीं होते मां हमेशा मेरे बर्डे पर बड़ा सा केक लेकर आती थी आंटी के किसी भी बातों का मुझे बुरा नहीं लगा लेकिन उन्होंने मुझे आज सलोनी के बर्डे पार्टी में ना रुकने के लिए कहा तब मुझे बहुत बुरा लगा ममता अकेली वहाँ पर रो रही थी तभी वहाँ पर एक परी ममता के रोने की आवाद सुनकर आती है और बोलती है सुनो लड़की यही आसपास कहीं मेरी जादूई चड़ी गुम हो गई है क्या तुम उसे ढूनने मेरी मदद करोगी लेकिन सुर्यास थोने से पहले मुझे मेरी जादूई चड़ी नहीं मिली तो मैं कभी परी लोक नहीं जा पाऊंगी फिर परी और ममता जादूई चड़ी ढूनने लगते हैं बहुत देर तक ढूनने के बाद ममता को वो जादूई चड़ी मिल जाती है परीची ये जादूई छड़ी आपकी है क्या? हाँ, ये मेरी चड़ी है, तुमने मेरी जादूई छड़ी ढूडने मेरी मदद करी तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, वैसे जब मैं यहां आ रही थी, मैंने तुम्हें रोते हुए देखा था क्या तुम मुझे बता सकती हो, तुम क्यों रो रही थी? अब क्या बताऊं परीची, कुछ सालों पहले मेरी मा की मौत हो गई थी, जिसके बाद से मैं अपने दोस्त के घर पर काम करती हूँ सलोनी की माने मुझे अपने घर में रहने के जगा दी, लेकिन वो कभी भी मुझे सही से बात नहीं करती है आज मेरा जनम दिन है, और उन्होंने मुझे घर का सारा काम करवा कर, मुझे ही घर से बाहर निकाल दिया तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं तुम्हारा जनम दिन बहुत ही धूमधाम से सेलिब्रेट करूँगी इतना कहकर परी वहाँ पर एक बड़ा सा केक प्रकट करती है, और उसके बाद ममता के फटे पुराने कपड़ों को एक नई फ्रॉक में बदल देती है ये एक जादोई केक है और इस जादोई केक को खाकर तुमारे अंदर भी जादोई शक्तियां आ जाएंगी और उसके बाद तुम घर के सारे काम जल्दी जल्दी कर सकती हो और अगर तुमने किसी बिमार इनसान को चुआ तो वो भी आदमी ठीक हो जाएगा चलो अब जल्दी से केक काट दो और उसके बाद परी ममता का बड़े सलीब्रेट करती है और ममता को अपने हाथों से केक खिलाती है और थोड़ी देर बाद ममता परी को धन्यवाद करके सलोनी के घर पटे पुराने कपड़ों में लोटाती है चल अब पार्टी खतम हो गई है और बहुत सारे बरतन गंदे पड़े है जा अब जाकर साफ कर ले और हाँ थोड़ा सा केक बच गया है जाकर खा लेना इतना कहकर सलोनी की मा वहाँ से चली जाती है और ममता के अंदर जादूई शक्तियां आ चुकी थी जिसकी मदद से ममता घर के सारे काम एक मिनिट में ही कर देती है और सारे बरतन भी चुट्कियों में ही धो देती है ऐसे ही दिन बीटते गए एक दिन अचानक सलोनी की मा की तवियत खराब हो जाती है सलोनी अपनी मा को अच्छे से अच्छे डॉक्टर के पास लेकर जाती है लेकिन फिर भी उनकी तवियत में कोई सुधार नहीं होता बेटा, अब मुझे नहीं लगता है कि मैं अब जादा दिन तक रह पाऊंगी बेटा, ममता एक बहुत अच्छी लड़की है मैंने हमेशा उसके साथ बुरा वहवार किया लेकिन उसने कभी भी मुझे कुछ नहीं कहा मेरे जाने के बाद हमेशा तुम दोनों साथ रहना बेटा और एक दूसरे का ख्याल रखना सलोनी अपनी मा की ये हालत देखकर बहुत रो रही थी तब ही ममता उससे बोलती है सलोनी मेरे पास एक जादूई शक्ती है जनम दिन वाले दिन जब आउंटी ने मुझे घर से निकाल दिया था तब वहीं पर एक परी आई और उन्होंने ही मेरा बड़े सेलिब्रेट किया था परी के पास एक जादूई केक भी था रखती है उसके ऐसा करते ही सलोनी की मा ठीक हो जाती है उसके बाद सलोनी की मा ममता से माफी मांगती है बेटा मुझे माफ कर दे बेटा मैंने तेरे साथ बहुत गलत किया मुझे माफ कर दे आज से मैं सलोनी और तुझ में कोई भेदभाव नहीं करूंगी इतना कहकर सलोनी की मा ममता को गले से लगा लेती है उस दिन के बाद से सलोनी की मा ममता को अपनी ही बीटी की तरह प्यार करने लगती है और सभी मिलकर हसी खुशी रहने लगते हैं